चलिए जानते हैं आज शाम की हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों की सिलेक्टेड काम की बड़ी खबरों को। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। कांग्रेस का घोषणा पत्र जारी, सरकार बनते ही पुरानी पेंशन, पहली ही कैबिनेट में एक लाख नौकरियाँ। जय हिमाचल प्रदेश कांग्रेस ने विधानसभा चुनावों के लिए अपना घोषणा पत्र शनिवार को जारी कर दिया। घोषणा पत्र में जनता से कई वादे किए गए, जिनमें एक लाख सरकारी नौकरियाँ देने का फैसला मंत्रिमंडल की पहली बैठक में लिया जाएगा। वहीं घोषणा पत्र में कहा गया है कि सरकार के गठन के तुरंत बाद मंत्रिमंडल की पहली बैठक में पुरानी पेंशन व्यवस्था को लागू किया जाएगा। कर्मचारियों को दे एरियर्स का निश्चित समय अवधि में भुगतान सुनिश्चित किया जाएगा। वहीं आउटसोर्स कर्मचारियों के लिए एक नई पारदर्शी नीति बनाई जाएगी। संविदा या कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को नियमित भर्ती में बोनस अंक देकर प्राथमिकता दी जाएगी। कांग्रेस सरकार महँगाई से निपटने के लिए लोगों के जेबों में पैसा डालने का कार्य करेगी। पुरानी पेंशन योजना लागू कर महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये प्रतिमाह देकर और तीन सौ यूनिट बिजली मुफ्त दी जाएगी और 18 से 60 वर्ष तक की महिलाओं को हर माह पंद्रह सौ रुपये दिए जाएँगे। क्या आज ओल्ड पेंशन पर कुछ बोलेंगे प्रधानमंत्री मोदी? जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विधानसभा चुनाव घोषित होने के बाद शनिवार को पहली बार हिमाचल आ रहे हैं। वह सुबह सुंदरनगर में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे और दोपहर बाद सोलन के ठोडो ग्राउंड में बड़ी जनसभा होगी। वहीं प्रधानमंत्री के इस दौरे में जिस मुद्दे का सबसे ज्यादा इंतजार है वह है ओल्ड पेंशन। हिमाचल सरकार और भाजपा की राज्य इकाई ने प्रधानमंत्री कार्यालय तक नए सिरे से इस बात को पहुंचाया है। दो दिन पहले से इस बारे में कुछ चर्चा भी हुई है। हालाँकि अभी तक प्रधानमंत्री कार्यालय से कोई पॉजिटिव हिंट इस बारे में नहीं मिला है। ऐसे में प्रधानमंत्री की दोनों रैलियों के दौरान मोदी ओल्ड पेंशन को लेकर कुछ कहते हैं या नहीं, यह शनिवार को ही पता चलेगा। यही वजह है कि हिमाचल भाजपा ने चार नवंबर को घोषित किए जाने वाले दृष्टि पत्र के लिए छह नवंबर की तारीख तय की है। कांग्रेस ने चार साल में पंद्रह घर बनाए, पर डबल इंजन सरकार ने दस हजार आशियानों का काम पूरा किया। जी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को सुंदरनगर में विधानसभा चुनाव प्रचार के तहत तरह रैली को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने जनता से समर्थन की अपील की। उन्होंने कहा है कि पालमपुर में राम मंदिर निर्माण का संकल्प लिया था। आपको बता दें कि देवभूमि हिमाचल से ही राम मंदिर निर्माण संकल्प लिया था और आज वह हकीकत बन रहा है। वन रैंक वन पेंशन का वादा किया, जिसे पाँच साल में पूरा कर दिया। उन्होंने कांग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा है कि जुम्मा की कीमत होती है और कांग्रेस सरकार होती तो वह आज भी वन रैंक वन पेंशन पर ठगती रहती। धूमल ने भी माना चुनावों में ओपीएस है एक बड़ा मुद्दा, कही ये बड़ी बात। जे भारतीय जनता पार्टी के कदावर नेता और दो बार मुख्यमंत्री रह चुके प्रेम कुमार धूमल का मानना है कि वीरभद्र सिंह, शांता कुमार और खुद जैसे दिग्गजों के बाद हिमाचल प्रदेश में पार्टी लाइन के सभी नेताओं को नई पीढ़ी को नेतृत्व की अनुमति देने का समय आ गया है। वहीं समीरपुर में यूएनआई के वरिष्ठ पत्रकार के साथ बातचीत में तीन बार के सांसद ने कहा कि हालाँकि वह इस बार कोई चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, फिर भी वे सार्वजनिक जीवन में बहुत सक्रिय है। सियासत में भूचाल, भाजपा नेता की कांग्रेस प्रत्याशी को वोट डालने की अपील, ऑडियो वायरल। जय रेणुका विधानसभा क्षेत्र में भाजपा नेता की ऑडियो वायरल हुई, जिसमें कांग्रेस प्रत्याशी के पक्ष में वोट डालने की बात कही गई है। ऑडियो से राजनीति में काफी हलचल पैदा हो गई है। जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि तीन बार भाजपा के प्रत्याशी रहे तथा हिमाचल प्रदेश सरकार में एसटी एससी के पूर्व उपाध्यक्ष व साथ में इस बार टिकट के प्रबल दावेदार का जब टिकट कटा तो उन्होंने गुपचुप तरीके से पार्टी से बगावत की।
पेपर लीक मामले में डीजीपी कुंडू पर चुनाव आयोग सख्त। जे पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले में डीजीपी संजय कुंडू पर कांग्रेस के हमलावर होते ही चुनाव आयोग भी सख्त हो गया है। चुनाव आयोग ने प्रदेश सरकार के मुख्य सचिव से इस मामले में जवाब तलब किया है। कांग्रेस की शिकायत के बाद अब मुख्य सचिव को इस मामले पर अपनी राय देनी होगी और उसके बाद चुनाव आयोग मामले में कार्रवाई करेगा। वहीं आपको बता दें कि संजय कुंडू पर कांग्रेस ने पुलिस भर्ती मामले की जांच को प्रभावित करने के आरोप लगाए हैं और इसी आधार पर उनका तबादला बाहर करने की बात कही है। गौरतलब है कि कांग्रेस लीगल सेल के संयोजक प्रशांत शर्मा ने पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले पर सवाल उठाए थे। उन्होंने कहा है कि इस मामले में अभी तक जिन लोगों की गिरफ्तारी हुई है वे बेहद निम्न स्तर के कर्मचारी थे, जबकि पेपर लीक के असली आरोपी गिरफ्तार नहीं हो पाए हैं। महाजनसंपर्क अभियान कल अमित शाह नगरोटा, जेपी नड्डा पहुंचेंगे शिमला सोलन। जब विधानसभा चुनावों के लिए हो रहे प्रचार के तहत भाजपा रविवार को प्रदेश भर में महाजनसंपर्क अभियान चलाएगी। इस अभियान के तहत प्रदेश के सभी विधानसभा क्षेत्र में भाजपा के राष्ट्रीय प्रदेश व भाजपा शासित राज्यों के सांसद, मंत्री व विधायक मौजूद रहेंगे। इस दौरान देश के गृह मंत्री अमित शाह भी कांगड़ा जिला के नगरोटा विधानसभा क्षेत्र से जनसंपर्क अभियान में भाग लेंगे। वहीं भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा शिमला और सोलन में जनसंपर्क अभियान का हिस्सा बनेंगे। इसके अलावा मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर मंडी जिला के बल्ह विधानसभा क्षेत्र में मौजूद रहेंगे। इस अभियान में राष्ट्रीय स्तर से लेकर पन्ना प्रमुख तक के कार्यकर्ताओं जनसंपर्क करके तथा पत्रक बांटेंगे। चुनावी जनसभा में बोले गडकरी, जितना विकास सत्तर साल में नहीं हुआ भाजपा ने दस सालों में कर दिखाया। जे केंद्रीय सड़क परिवहन एवं जहाजरानी मंत्री नितिन गडकरी ने शुक्रवार को बिलासपुर के बरठी और कांगड़ा के मटोर में चुनावी रैलियों को संबोधित करते हुए देश और प्रदेश में चल रहे विकास कार्यों की चर्चा करते हुए कांग्रेस पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि देश में जितने विकास कार्य सत्तर वर्षों में नहीं हुए उतने मात्र दस वर्षों की अवधि में हो गए हैं। सरकार अगले तीन वर्षों में देश में छब्बीस ग्रीन एक्सप्रेसवे बना रही है। इनके तैयार होने के बाद महज दो घंटे के भीतर दिल्ली से देहरादून, हरिद्वार या जयपुर की यात्रा की जा सकती है। उन्होंने कहा कि प्रदूषण से बचने के लिए उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों को मंजूरी दी है। इलेक्ट्रिकल दोपहिया वाहन, बस, ट्रक व ट्रैक्टर को भी इलेक्ट्रॉनिक किया जा रहा है। भाजपा ने उद्योगपति मित्रों के 10 लाख करोड़ किए माफ, नगरोटा बागवा में केंद्र पर बरसी प्रियंका गांधी। जय नगरोटा बागवा में आयोजित कांग्रेस की परिवर्तन प्रतिज्ञा रैली में कांग्रेस की स्टार प्रचारक प्रियंका गांधी वड्रा ने भाजपा की केंद्र सरकार को उद्योगपति मित्रों के कर्ज माफ करने पर घेरा। उन्होंने लोगों को भरोसा दिलाया कि प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनना तय है तथा पहली ही कैबिनेट बैठक में ओपीएस बहाल कर एक लाख रोजगार के अवसर उपलब्ध करवाने का ऐलान होगा। उन्होंने हिमाचल को देव, वीर और शहीदों की भूमि की संज्ञा देते हुए स्वयं हिमाचल की निवासी और शहीद परिवार की बेटी होने पर गर्व जताया। रसोई गैस ढुलाई टेंडर का विरोध, मेहतपुर ट्रैक यूनियन आईओसी पदाधिकारियों के बीच तीसरे दिन विवाद जारी। जे रसोई गैस ढुलाई को लेकर तीसरे दिन भी स्थानीय ट्रैक ऑपरेटर्स और आईओसी के रसोई गैस प्लांट रायपुर सहोड़ा के पदाधिकारियों के बीच ठनी रही। शुक्रवार को मेहतपुर ट्रैक यूनियन के प्रधान अविनाश मेनन ने एक पत्रकार वार्ता के दौरान आईओसी के पदाधिकारियों पर नए सिरे से की गई टेंडर प्रक्रिया को षड्यंत्र करार देते हुए बताया कि आईओसी के पदाधिकारियों ने ट्रक ऑपरेटर्स के साथ प्री बीड मीटिंग किए बिना ही प्रदेश से बाहर के राज्य की ट्रांसपोर्ट कंपनी को टेंडर सौंप दिया है, जिसमें उन्होंने बहुत सी सैद्धांतिक तौर पर कई खामियों के होने का दावा करते हुए आईओसी के चेयरमैन और पेट्रोलियम मंत्री से इन टेंडर प्रक्रिया को शीघ्र निरस्त करने की मांग करते हुए इस टेंडर प्रक्रिया की गहनता से जाँच करने की मांग की है। मतदान पर पड़ोसी राज्यों में नहीं बिकेगी शराब, आबकारी एवं कराधान विभाग ने तीन किलोमीटर के दायरे में लगाए प्रतिबंध। जय हिमाचल में मतदान से 48 घंटे पहले पड़ोसी राज्यों में तीन किलोमीटर के दायरे तक शराब की बिक्री नहीं होगी। पड़ोसी राज्यों के नोडल अधिकारियों से चर्चा के बाद ये आदेश लागू किए गए हैं। प्रदेश में 12 नवंबर को मतदान होना है। इस दौरान मतदाताओं को प्रभावित करने के लिए बड़ी तादाद में शराब बांटे जाने की संभावनाओं को देखते हुए यह आदेश जारी किए गए हैं। प्रदेश की सीमा में पहले ही शराब बिक्री बंद करने के आदेश जारी हो चुके हैं। आबकारी विभाग ने 10 अक्टूबर शाम पाँच बजे के बाद शराब बिक्री पर पूरी तरह से रोक की बात कही गई है। अब जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा और उत्तराखंड के उन क्षेत्रों जो जहाँ हिमाचल की सीमा सटे हैं, में भी आदेशों का पालन करना होगा। इन सभी राज्यों के सीमावर्ती जिलों में तीन किलोमीटर के दायरे पर शराब की बिक्री प्रतिबंध रहेगी और यदि कोई शराब बेचते पाया जाता है तो उसके खिलाफ पड़ोसी राज्यों के नोडल अधिकारी ही कार्रवाई करेंगे। अब नई सरकार पर होगा रोपवे का दारोमदार। जब पालमपुर को पर्यटन की दृष्टि से विकसित करने के लिए यहाँ पर एक रोपवे में निर्माण की योजना करीब दो दशक पूर्व बनाई गई थी। पूर्व सांसद शांता कुमार द्वारा इस संदर्भ में किए गए प्रयासों के बाद प्रदेश सरकार ने पालमपुर की इस महत्वाकांक्षी के लिए हामी भरी थी और रोपवे के सर्वे करवाए जाने के बातें सामने आई। प्रदेश सरकार ने रोपवे निर्माण को कैबिनेट में भी मंजूरी दी थी। गौरतलब है कि तत्कालीन सांसद शांता कुमार के प्रयास से रोपवे के लिए जगह का चयन भी उसी दौरान कर लिया गया था। बता दें कि उस समय केंद्र में अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार सत्ता में ही थी। वह शांता कुमार केंद्रीय मंत्री थे। योजना के तहत पालमपुर में प्रस्तावित रज्जू मार्ग के लिए 80 लाख रुपए की राशि भी मंजूर कर दी गई थी। प्रदेश के 326 स्कूलों में जेबीटी ओवरलोडेड। जे प्रदेश के स्कूलों में भले ही प्रदेश सरकार राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत बदलाव की बात करती है, लेकिन सच्चाई यह है कि अभी भी बच्चों की संख्या के मुताबिक सरकार स्कूलों में शिक्षकों की भर्तियाँ नहीं कर पाई है। सबसे ज़्यादा बच्चों को पढ़ाने का जिम्मा जेबीटी पर ही है। ऐसा इसलिए क्योंकि स्कूलों में तीन साल पहले प्री प्राइमरी कक्षाएँ तो शुरू कर दी गई, लेकिन इन बच्चों को पढ़ाने के लिए एनटीटी की भर्तियाँ वर्तमान सरकार के कार्यकाल में नहीं हो पाई। प्रदेश के 326 स्कूल ऐसे हैं जहाँ पाँच कक्षाओं को एक अकेला जेबीटी पढ़ा रहा है और यही नहीं, इन्हीं की शिक्षकों पर प्री प्राइमरी की कक्षाओं को पढ़ाने का भी दारोमदार है। चलिए वह चलते हैं आज शाम की आखिरी खबर। पचास से ज्यादा सीटें जीतेगी कांग्रेस, सुधीर शर्मा ने किया दावा, भाजपा के जुमलों में नहीं आएगी जनता। जी हाँ, कांग्रेस के राष्ट्रीय सचिव व पूर्व मुख्यमंत्री सुधीर शर्मा ने प्रचार अभियान के दौरान कहा है कि विधानसभा चुनावों में कांग्रेस पचास से अधिक सीटें पर विजय हासिल करेगी। उन्होंने कहा है कि इस बार जनता भाजपा के जुमलों में नहीं आने वाली है। भाजपा नेता मुद्दों पर बात करने के बजाय रिवाज बदलने का जुमला खेल रही है। हालाँकि चाहिए तो यह था कि भाजपा अपना विजन बताती कि आने वाले समय में क्या करेगी। उन्होंने कहा है कि पिछले पाँच सालों में विकास पर पूरी तरह से ब्रेक लग गई है। जो कार्य पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह के समय शुरू हुए थे उन्हें भी रोक दिया गया है। ऐसी मानसिकता के साथ काम करने वाली भाजपा को इस बार जनता सबक सिखाने वाली है।
दोस्तों, आज की शानदार खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं। Thank you, all the best.